Hey guys, my name is Naman and welcome back to our channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ रेड ड्रैगन की तरफ से आने वाला एक mechanical keyboard जिसका मॉडल नंबर है K551 और इसका प्राइस 3200 रुपीज़ है और इसकी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी क्योंकि सेल के टाइम में इसका प्राइस जो है वो काफ़ी कम हो जाता है। तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो कि अभी क्या प्राइस इसका चल रहा है। तो आज की इस वीडियो में आपका भाई जो है वॉइस ओवर दे रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आती हो तो गाइस 700 लाइक का टारगेट हम रखते हैं। नीचे लाइक का बटन है उसको प्रेस जरूर कर देना और अगर आप लोग चैनल पे नए हो, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो गाइस सब्सक्राइब के साथ साथ में नोटिफिकेशन का बेल आइकन भी दबा देना क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आता रहता हूं। और थोड़ा सा एएसएमआर टाइप का आपको फील हो रहा होगा, आज के लिए काम चला लो। तो गाइस स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अनबॉक्सिंग से। तो यहाँ पे keyboard का बॉक्स जो है वो सील पैक्ड है, इसको फटाफट से हम जो है निकाल देते हैं बाहर। जैसे आप बॉक्स को ओपन करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको keyboard देखने को मिल जाएगा जो बबल रैप्ड है। इसको मैं अभी बाहर निकालता हूँ। तो अब इस keyboard को जो है हम अपने बबल रैप से बाहर निकाल लेते हैं। तो गाइज यहाँ पे keyboard के साथ साथ में बॉक्स में जो है आपको एक स्टिकर देखने को मिल जाएगा, रेड ड्रैगन का लोगो यहाँ पे मिलता है। उसी के साथ में यहाँ पे कुछ पेपर वर्क्स मिलेंगे। इस पेपर वर्क्स के अंदर जो है सारे मॉड्यूल वगैरह समझाए हैं, सारी फंक्शनैलिटी वगैरह समझाई है, जिसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी आगे जो है बताने वाला हूं। और यहाँ पे keyboard के साथ में चार एक्स्ट्रा स्विचेस भी आपको मिल जाते हैं। तो बाय चांस गेमिंग आप काफी ज्यादा करते हो, लॉन्ग टर्म के लिए इस keyboard को यूज करते हो, तो जो गेमिंग के लिए ए डब्ल्यू एस डी वाले की वो होते हैं या फिर अप डाउन वाले की होते हैं वो बाय चांस खराब हो जाते हैं, तो आप जो है इसके थ्रू रिप्लेस कर सकते हो। यहाँ पे रिप्लेसमेंट के लिए भी जो है अलग से टूल दिया गया है, उसको काफी इजीली से जो है आप यूज करके रिप्लेस कर सकते हो। अब अगर मैं की स्विच की बात करूं तो यहाँ पे आपको चेरी एमएक्स रेड स्विचेस मिल जाते हैं और इस टाइप के जो स्विच होते हैं वो काफी पॉपुलर है स्पेशली गेमिंग के मामले में, क्योंकि इनका जो वेट जो होता है वो काफी लाइट होता है और डिस्टेंस, फोर्स और टाइम दोनों ही जो है काफी कम होते हैं एज कंपेयर टू ब्लैक और ब्लू। इस वजह से चेरी एमएक्स रेड स्विचेस को जो है ऑलमोस्ट बहुत सारे लोग जो है प्रेफर करते हैं। अब keyboard की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको 104 कीज जो है टोटल यहाँ पे मिल जाती है। सेपरेट जो है न्यूमेरिक कीपैड भी दिया गया है, ये मुझे काफी अच्छा जो है इसमें लगा है। प्लस ये जो है रेनबो बैकलाइट को सपोर्ट करता है, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूं। Keyboard बेस की अगर मैं बात करूं तो पूरी तरीके से मेटेलिक एलॉय के साथ में बना हुआ है, काफी स्ट्रॉन्ग क्वालिटी का मुझे ये लगा है पर्सनली और काफी हैवी है। तो अगर आप काफी रफ गेमर है तब भी जो है ये keyboard हिलेगा नहीं, अच्छे से जो है ये स्टेबल आपकी डेस्क पे जो है रखा रहेगा। बैक साइड की बात करूं तो यहाँ पे आपको नॉर्मल वही दो स्टैंड देखने को मिल जाते हैं, लेकिन स्टैंड में जो है यहाँ पे आपको रबर देखने को मिल जाती है, तो काफी डिटेलिंग में जो है काम किया गया है। अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं यूएसबी केबल की। तो सबसे पहले यहाँ पे एक कैप लगा हुआ है यूएसबी पे, इसको मैं हटा देता हूं। तो गाइज यहाँ पे वायर की क्वालिटी जो है मुझे ओवरऑल काफी स्ट्रांग लगी है। थिक सा जो है आपको वायर मिल जाता है और लेंथ भी जो है इसमें आपको काफी अच्छी मिल जाती है। तो वायर के मामले में आपको टेंशन नहीं लेनी है। जैसे इसको मैंने प्लग इन किया तो आप देख सकते हैं आरजीबी लाइट जो है इसके अंदर यहाँ चलना स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पे आपको रेनबो स्टाइल में जो है लाइटिंग मिल जाती है। लेकिन एक चीज मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे आपको काफी सारे मोड जो है मिल जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं लाइट ऑफ करके आपको बता देता हूँ, कुछ इस तरीके से जो है आपको देखने को मिल जाएगा, काफी कलरफुल लग रहा है। तो गाइज यहाँ पे आपको काफी डिफरेंट मोड्स देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे ब्राइटनेस कंट्रोलिंग आपको बता देता हूँ। यस, यहाँ पे आप इसके आरजीबी के ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हो।
उसके लिए यहाँ पे आपको फंक्शन बटन दबाना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे अप और डाउन का जो बटन है उसको प्रेस करके आप ब्राइटनेस को बढ़ा सकते हो या कम कर सकते हो। काफी अच्छे तरीके से काम करता है, तो आप जो है अपने हिसाब से ब्राइटनेस सेट कर सकते हो इसमें। और लेट्स सपोज अगर आपको जो है अलग अलग मोड अप्लाई करना है तो यहाँ पे फंक्शन बटन के साथ में इंसर्ट बटन को प्रेस करना है। जैसे आप बटन दबाएंगे तो जो है आप अलग अलग मोड में चले जाएंगे। आप देख सकते हैं ये एक ऐसा मोड है जहां पे जिस बटन को मैं प्रेस कर रहा हूं वही बटन में जो है लाइट ऑन हो रही है। ये मुझे जो मोड है काफी कूल लगा है। उसी के साथ में अगर आप फिर से जो है फंक्शन और इंसर्ट बटन दबाएंगे तो आप देख सकते हैं एक तरीके से गेमिंग मोड है। और उसी के साथ में यहाँ पे एक और मोड मिल जाता है, तो जो एक तरीके से जिगजैग वाला मोड है, लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट जो है यहाँ पे जाता है। तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। अगर आप काफी कूलनेस दिखाना चाहते हो तो आप जो है मोड को ऑन कर सकते हो। एक चीज बता दूं, इसकी स्पीड को भी जो है आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। तो यहाँ पे रेड ड्रैगन ने काफी अच्छा काम किया है। उसके लिए जो है आपको फंक्शन बटन दबाना है और यहाँ पे स्पीड को कंट्रोल करना है तो आपको लेफ्ट या राइट वाले को जो है दबाना पड़ेगा। सारे मोड्स को इनेबल करने के लिए आपको जो है सिंपली फंक्शन और इंसर्ट बटन को बार बार प्रेस करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको स्नेक मोड भी मिल जाता है और इसी के साथ में मल्टी आरजीबी वाला ऑप्शन भी मिल जाता है। किसी भी बटन को अगर आप प्रेस करोगे तो एक तरीके से काफी अर्थक्वेक टाइप का जो है आपको इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो है आपको फेड इन फेड आउट वाला भी जो इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। तो आरजीबी मोड काफी ज्यादा है, काफी सारे हैं। और अगर आप और भी डिटेल में जानना चाहते हो तो इसके साथ जो बुक दी है उसको जो है आप पढ़ सकते हो। वहां पे और भी अलग अलग फंक्शनैलिटी के बारे में काफी डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। सो गाइस, इस keyboard को मैं पिछले एक महीने से यूज कर रहा हूं और मैं इतना ज्यादा गेमिंग नहीं करता हूं, ऑनेस्टली बता रहा हूं, मैं प्रोग्रामिंग ज्यादा करता हूं। तो प्रोग्रामिंग के लिए भी जो है इसको मैं यूज कर रहा हूं, काफी अच्छा फीडबैक मुझे मिल रहा है, बल्कि मजा आ रहा है और भी प्रोग्रामिंग करने में। मुझे keyboard या फिर कीज में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। आप अगर गेमिंग नहीं चाहते हो तब भी आप जनरली इसको यूज कर सकते हो, क्योंकि दिखने में ये मुझे काफी कूल लगता है, क्योंकि इसकी जो आरजीबी लाइट वगैरह है वो काफी अच्छी जो है रिस्पॉन्स देती है। प्लस इसके कीज का साउंड है वो भी काफी बढ़िया है, क्योंकि इसमें जो रेड चेरी एमएक्स जो मैकेनिज्म यूज हुआ है कीज में, वो एक तरीके से ज्यादा लाउड नॉइस तो नहीं करता है, लेकिन जो कीज होते हैं उनका जो डिस्टेंस होता है वो काफी जल्दी कवर कर लेता है। ओवरऑल keyboard जो है 3000 रुपए में काफी अच्छा मुझे लगा है। आपका बजट अगर इतना है तो आप जो है इसको ही परचेस करना, काफी अच्छी क्वालिटी आपको मिल जाती है। तो गाइज इसकी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके एक बार चेकआउट कर लो, क्योंकि इसकी जो प्राइस है वो कम होते रहते हैं सेल में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और अगर आपको ये सेटअप कहीं ना कहीं अच्छा लगा हो तो प्लीज आप फीडबैक दे सकते हैं, नीचे कॉमेंट सेक्शन आपके लिए जो है खुला हुआ है। और एक चीज मुझे और जाननी है कि आप लोग gaming keyboard यूज करते हो या नहीं करते हो। अगर कोई भी keyboard यूज कर रहे हो एक्सटर्नल keyboard, तो उसके बारे में भी आप डिस्क्रिप्शन में बता दो कि कौन सी ब्रांड का आप keyboard यूज कर रहे हो। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.